Hello everyone, welcome you all at Locaster Unlimited Study Zone तो आपके लिए हम Part 2 लेकर के आए हैं इसके पहले हमने आपको Part 1 करा दिया था और चल रही है Class 11 का MP Board का Full Solution 2022 और 2023 में हुआ जो एक्जाम है उसका हम Full Solution का Part 2 लेकर के आपके सामने हैं चलिए तो Class, तो अब हमको Question No.6 से करना है Question No.6 से हम अपना आगे बढ़ते हैं तो देखें सबसे पहला Question No.6 में पहला Part दिया आगया आपके सामने दो Function है Fx is equal to x square और Gx is equal to 2x plus 1 आपको दोनों को Sum करना था तो बहुत ही Easy Question है F plus G का Whole X का मतलब हुआ करता है Fx plus Gx Simple Function का Question है दोनों को add कर देंगे तो टोटल दो element इसके तीन element इसके है तो टोटल 6 pair बनेंगे तो ऐसा bracket लगाई है तो 1,A फिर उसके बाद क्या आएगा 1,B फिर उसके बाद आएगा 1,C फिर 2,A 2,B 2,C कुछ लोग बच्चे पूस्ते हैं सार अगर bracket नहीं लगाए है यह हमने बाहर कर ली bracket मध्यम ब्रेकेट जो है क्या इसके marks कटेंगे डेफिनेटली इसके marks कटेंगे बाकी एक question ऐसे हो चुका है अगला question देखिए 40 degree 20 minute को radian बदलना है तो सबसे पहले देखो आपके पास में total आप इसको degree में लेकर के जाओगे तो 40 तो already आपका degree में है ही 42 degree में ही यह plus 20 minute है तो 20 by 60 आप इसको degree में बदल लो मतलब कितना हो गया 1 by 3 हो गया तो यहने कि 40 plus 1 by 3 degree हो चुका है इसको solve कर दो तो 43 जा कितना हो गया 120 plus 1 upon 3 मतलब 121 by 3 यह complete degree हो चुका है अब आप इसको किसे मतलना चाहते हो radian में तो radian में मतलने के लिए आपको क्या करना पढ़ता है डिगरी को radian में मतलने के लिए आपको क्या करना पढ़ता है πाई अपॉन 180 का multiply करना पढ़ता है तो answer कितना आगिया इसका 121 ओके 121 πाई upon 183 360 परिभ्रमण करता है भाई और बात किसकी 1 सेकंड की है तो जब 1 मिनट याने की 60 सेकंड में 360 चक्कर 360 परिभ्रमण मतलब चक्कर तो 1 सेकंड में कितने चकर हो गए 1 सेकंड में 360 बटे 60 याने की 6 चकर हो गए ना 6 चकर एक चक्कर का कौन कितना होता है एक चक्कर का कौन होता है 2 पाई तो 6 चक्कर का कौन 6 गोन 2 याने 12 पाई तो आंसर इसका कितना हो गया 12 पाई 2-3 I का गुडात्मक प्रतिलोन तो बहुत ही सिंपल है 1 upon 2-3 I इसको 2 plus 3 I से multiply कर दो उपर नीचे भाग दे दो 2 plus 3 I से तो उपर बने गया 2 plus 3 I और नीचे बने गया A square प्लस B square एक दो का square 4 और चतीन का square 9 तो 13 तो इसका आंसर कैसे लिख्या हो गया 2 plus 3 I upon 13 ये सही आंसर इसका 2 plus 3 I upon 13 चलो अगले question के और चलते है अगला question थोड़ा अच्छा आया है इसके और वाला तो मेरे ख्याल से सारे बच्चे प्रशन आठवे के उपर वाले question में तूट पड़े होंगे और वाला किसी ने हाथ भी नहीं लगा होगा क्योंकि और वाले में थोड़ी सी ज़्यादा मेहनत है हलाकि कुछ खास नहीं है भी कर सकते हो बड़े अराम से क्या करना पड़ेगा आपको इसमें 5 प्लस 2i और 1 माइनस अंडरूट 2i है इसको A प्लस IV की रूप में लिखना है तो क्या करो आप यहां पे इसको लिख लो A प्लस IV एक्वल टू 5 प्लस अंडरूट 2i और यहां पे कितना आएगा 1 माइनस 2 और मल्टिप्लाइ में 1 प्लस 2 और कर दो और नीचे भी कितना कर दो 1 प्लस 2 और खल कर लो एक पार्ट ले लो रियल वाला एक अधिकल पे त्याने इमेजनरी पार्ट के फॉर्म में लिख देना जो भी आंसर आएगा देख लेना ओके आप लोग से बन जाएगा easy है ना बने तो मुझसे बोलना मैं अगले पेपर में solve करा दूँगा question number डाल देना ऐसे मेरे को लगता सबसे बन जाएगा 24x अपड़ बटे 100 को solve कीजिए जबकि x एक प्राक्रस संख्या भाई inequality का एकदम बहुत ही simple सा जंडू बाम question तो 24x बटे 100 तो x less than 100 ओके यहाँ पे आगा 24 देखो x का मान्ज होगा 24 इससे कम होगा ठीक है ना अपउन में चला गया 24 का आपने इधर दे दिया इसको यह कहलो कि 24 का भाग दे दोगे तो 24 का भाग दोगे तो 24 से 24 कट जाएगा लिए भाई किताबी भाशा की बात कर लेते हैं 24 का भाग दे दिया 24 से 24 कट गया अब 24,94 होता है यह मतलब 4.something याने x less than 4.1 ले लो यार इतने ही आएगा मेरे ख्याल चाहर क्या 4.0 या 4.1 संथिंग आएगा जो भी आएगा अब कहरा है इससे 4 से कम प्रक्रसंख्या है यार प्रक्रसंख्या में क्या होगा x का मान 1 होगा x का मान 2 होगा x का मान 3 होगा x का मान 4 होगा ठीक ना 1,2,3,4 बहुत सारे बच्चों ने 4 छोड़ दिया होगा जल्दी जल्दी में बढ़ ध्यान से देखो 4.1 से कम है तो प्रक्रसंख्या 4 भी सूट करेगी और कुछ लोगों ने 0 लिख दिया होगा तो मेरे प्यारे भाईयों 0 नेचरल अमबर में नहीं आता है चलो आँगे दिखते है अगला सरल क्वेश्चन है इसको सॉल्ब करते है है ना ये बहुत लोगों ने सॉल्ब किया होगा 4x प्लस 3 less than 6x प्लस 7 को हल करो तो क्या करेंगे इसमें 4x प्लस 3 4x प्लस 3 less than 6x प्लस किता है 7 है तो यहां से क्या करो 4x को इधर बुला लाओ तो 6x मैनस 4x और इधर पर जान दो 3 मैनस 7 कर दो ठीक है ना 3 मैनस 7 तो यह कितना हो गया x आ गया कौन सा x 2x और यह कित्ता हो गया माइनस का 4 क्या देख रहा है मतलब ऐसे देखा जा अच्छे से तो 2x की value जो है माइनस 4 से बड़े यह तो 2 का भाग दे दीजिए 2 positive है तो x का भाग 2 का भाग दे दिया तो यह पे कित्ता आ गया माइनस 2 तो आंसर क्या गया x greater than minus 2 तो जो लोग यह लिखकर के आए है यह भी सही है और जो लोग लिखकर के आए है x belongs to minus 2 to infinity यह भी सही है ठीक है ना तो दोनों आंसर इसके सही है चलिए अगला question देखते है elephant सब्द की अक्छरों से अगला question देखो 1 upon factorial 8 1 upon factorial 9 x upon factorial 10 नहीं तो x का मान आपको find करना है बहुत ही simple है बड़े प्यार से solve कर लोगे कोई दिक्कत वाली बात नहीं कैसे करना देखो 1 upon factorial 8 रहें दो plus इसको factorial 8 बना लो plus factorial 9 को लिख सकते हो 9 गुड़े 8 की बारात और इसको लिख सकते हो x 10 गुड़े 9 गुड़े 8 की बारात ठीक है ना काटा कूटी करो 8 8 8 कैंसल हो गया ये 1 बज़ गया plus 1 upon कित्ता हो गया 9 equal to 1 x upon कित्ता हो गया 90 हो गया ना तो 1 9 प्लस 1 किता हो गया 10 upon 9 equal to x upon किता हो गया 90 9 से 10 बार गया और 10 into 10 किता हो गया 100 हो गया तो answer इसका x equal किता हो गया 100 आ रहा है तो x की value किती हा रही है इसमें 100 आ रही है ये भी बहुत बढ़िया question चलो अगला question देखते हैं इसका प्रसार क्या आत करना था power 4 का है बहुत शांदर question है तो कैसे करोगे बच्चों 4C0 x square की power 0 x square की power 4-0 यहने 4 हो जाएगा और 3 बड़े x की power कितना हो जागा 0 फिर इसके बाद 4C1 ठीक ना x square की power 4-1 मतलब 3 हो गया और 3 upon x की power किता हो गया 1 हो गया फिर 4C2 x square की power यह square अंदर किता हो जागा 2 हो जाएगा 4 में से 2 माइनस हो के और यहाँ पे 3 upon x की power कितना हो जागा 2 हो जाएगा फिर 4C3 ठीक ना 4C3 x square की whole power कितना हो गया 1 हो गया और यहाँ पे 3 upon x की power कितना हो गया 3 हो गया और लास्ट टम जाचा 4C4 फिर X2 की पावर कित्ती हो गई यहाँ पे 0 हो गई और 3 upon X की पावर कित्ती हो गई यहाँ पे 4 हो चुकी है बस इतना आप करके छोड़ देंगे यही इसका प्रसार बन जाएगा डन आगे बढ़ते हैं चलिए देखें अगला question जो है ओपन हो जाएगा और answer आजाएगा ठीक ना चलिए अगला question बारवा उस ब्रत्य का समय करना जाएगा जिसका केंदर 1,1 तरिज्या 2 है यार इतने सरल question एकदम basic X-1 का square Y-1 का square equal to under root 2 का square तरिज्या R का square होता है ना तो root 2 का square कितना हो जाएगा 2 हो जाएगा बस इसको solve कर दो answer आजाएगा Y equal to 10 X के ना भी के इंदर दे सांग ज्याद करो बहुत ही simple है तो इक किस तरीके के दिख रहा है ये दिख रहा है Y square equal to 4 X का अब 4 E की जगे कौन खेल रहा है 10 खेल रहा है तो E equal कितना हो गया 10 बड़े 4 कारटा कूटी कर दो याने 5 बड़े 2 तो इसकी ना भी कितनी होगी ये parabola ऐसा जाएगा और इसकी जो ना भी होती है 1,0 तो E की जगे कितना हैगा 5 बड़े 2,0 तो ये बन गई इसकी ना भी ठीक ना अगला 10th class का question आगया बच्चों दो बिंदो की बीच की दूरी गयात करना है तो आपको मैंने formula बताई रखा है क्या होता है formula इसका ओके तो बच्चों इसको करना कि हमको इसमें formula लगाना है formula लगेगा इसमें कितना कौन सा वाला x2-x1 का square plus y2-y1 का square plus z2-z1 का square तो ये वाला formula लगाई है और आप इसके distance निकाल दीजे यदि आपको distance निकालनी भी है मैं मादद कर रहे तो 1-1-1 मतलब 2 हो जाएगा और 2 का square 4 हो जाएगा minus 3-3 मतलब minus 6 का square 36 हो जाएगा और minus का 4 और plus का 4 ये तो 0 हो जाएगा हो गया तो इसका answer कितना होगा under root 40 इकाई लिखना पड़ेगा आपको unit ठीक ना चलिए अगला question yx पर उस बिंदू के निर्दे सांग याद कीजिए जिसकी बिंदू 3-2-5 minus 3-2-5 से दूरी 5 root 2 है तो ये रिखे ये yx पर निर्दे सांग है ओके तो yx पर आपको निर्दे सांग याद करना है तो yx पर जो निर्दे सांग होता है yx पर x 0 होता है yy होता है z कितना होता है 0 होता है और यहाँ से इसकी बिंदू p p की p का नाम क्या है 3-2-5 3-2-5 से जो इसकी दूरी है 3-2-5 से इसकी दूरी है वो किती आपको दी गई है इसकी दूरी आपको दी गई है 5 root 2 किते दूरी गई है 5 root 2 तो आपको जो है इस से इसकी दूरी किती दी गई है 5 root 2 तो बस distance formula लगा दीजे और आपका answer आजागा तो under root क्या हो जागा 3 minus 0 का square और 3 का square 9 फिर minus 2 minus y है ना या एक काम कर लो y plus 2 का whole square इससे इसको minus कर दो y plus 2 का square plus कितना हो जागा 25 equal to 5 root 2 ठीक है इसका square कर दो आप चलो इसको square कर दो आप तो जल्दी solve जागा square कर गए तो 9 plus y plus 2 का square और plus का 25 और 5 कितना हो गया 50 हो गया 25 और y plus 2 का whole square ठीक है न, इधर कितना बच गया, 25 बचा, 25 में से 9 हो गया, 16, ठीक है, तो y plus 2 equal to 16, तो y plus 2 equal to कितना हो गया, plus minus 4, तो एक बर plus लेलो, एक बर minus लेलो, तो दो value आएंगी, एक बर plus लेने पर, एक बर minus लेने पर, okay, plus लेने पर plus 4, तो y equal to कितना हैगा, 2 है जाएगा, और minus लेने प पॉइंट बनेंगे, आपके पॉइंट बनेंगे, जीरो, दो, जीरो, और जीरो, माइनस छे, जीरो, अगला कोश्चन बहुत ही आसान है, कई बार मैंने क्लास में कराया ऐसे कोश्चन, साइन 6x अपॉन साइन 3x तो स्टैंडर्ड लिमिट लगाने का प्रयास करो तो लिमिट एक्स टैंस टू जीरो है साइन 6x है, नीचे क्या करो x का डिवाइड कर दो, और यहाँ पे साइन 3x है, नीचे भी किसका डिवाइड कर दो, x का, अब देखो requirement का है, यहाँ पे एंगल 6 चाहिए, तो यहाँ पे 6 का डिवाइड किया, 6 का multiply किया यहाँ पे 3 का डिवाइड किया, यहाँ पे 3 का multiply किया, यह 1 बन गया, यह भी 1 बन गया, जिसको मैं बोलता हूँ, रभ ने बना दी जोड़ी, और 6 upon 3 याने कितना आगया बच्चों मेरे, 2 आगया answer, तो answer कितना आ चुका है, 2 आ चुका है, चलो अगला question देखो, fx equal to x plus 1 upon x का आपकलाजिक, किस rule से करोगे इसको, दो तरीके हैं, एक तो, एक तो x के नीचे x ले आओ, और यहाँ पे x1 के नीचे x ले आओ, तो यह कितना हो गया 1, और यह हो गया 1 upon x याने 1 minus x की power minus 1, चलो अब यह अपना फलन बन चुका है, क्या बन चुका है, फलन, क्या बन चुका है, फलन 1 minus x की power minus 1, तो इसका आपकलन कर दो fx, 1 का कितना होगा 0, और minus n, याने minus 1, x की power minus 1 minus 1, मतलब minus minus plus 1 हो गया, और x की power कितना हो गया minus 2, मतलब 1 upon x का square हो गया, इकोल में ला करके ठीक है न, तो 1 plus 1 upon x है, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, एक मिनट, एक minus बचना चाहिए, यहाँ पर हाँ, यहाँ गलती हुई थी न, है, यहाँ पर plus था, तो n x की power n minus 1 एक मिनट चेक कर लो, तो 1 plus 1 upon x, तो 1 plus x की power minus 1, हाँ, यहाँ पर plus है, ओके, और plus x की power minus 1 है, यह है, और फिर यहाँ पर plus आएगा, और n x की power n minus 1, minus 1 minus 1, हाँ, तो यहाँ पर क्या जाएगा, माइनस आजाएगा, क्या होगा answer minus 1 upon x square इस वाले का answer होगा minus 1 upon x square simple है आप कलन कर दो और कुछ लोगों ने वो rule लगाया होगा कौनसा वाला अंच बटे हर वाला है ना d y d x u upon v वाला उससे भी कर सकते हो हर गुणे अंच का उकलन minus 1 गुणे अंच का उकलन आप बटे हर का square इतना basic question मतलब जिस paper ने बनाया और जिस master ने बनाया जिस teacher ने बनाया है मतलब आप तो क्या बताएं आप लोग की बले बले हो गई मज़े आगया आप लोग दूआ दे रहे हो इस teacher को कि इतना प्यारा question बनाया हो यार मज़ा आगया बहुत शांदर सब बच्चे जूम रहे होंगे एक दम इताईजी कोई पेपर कहां का आता है बट यहां पे आता है आगया अच्छी बात है और अब भी यदि इस पेपर में भी यदि कोई 50 नंबर से कम ला रहा ना मतलब भाई साब तुम 12th क्लास में तुम्हारा क्या होगा भगवान जाने बहुत त्यारी करो बहुत चबर दस्त यह देखो हल कर लोगे ना P E Union F equal to क्योंकि E Union या मतलब क्या होता है Union होता है ना Union और और या है ना हिंडी में दीख़ए इंग्रिश में और बोलते हैं हिंडी में या बोलते हैं पूरी की पूरी क्या हो इस्तरिया हो है ना दो पूरसों और दो इस्तरियों के समूह में से दो व्यक्तियों की एक समिती का गठन किया जाना है तो देखो भाई साब टोटल आपके पास कितने लोग है चार लोग है तो सबसे पहले probability निकालनी है क्या निकालनी है probabilty कोई भी पूरस ना हो probability मतलब پहली भी दोनों महिलाये हो मतलब पहली भी woman हो दूसरी भी woman हो है ना तो कैसे निकालना है टोटल आपके पास कितने हैं चार है चार में से दो पूरस है चार महिलाये है तो committee सलेक्ट कितने की करनी है चार में से दो की ओके यह हो गई आपके टोटल आउटकम 4C2 4C2 और कोई पूरुस ना हो मतलब महिलाएं सेलेक करनी है और महिलाएं किती है दो तो दो में से दो महिलाएं सेलेक कर लो लिए आंसर आ गया इसको हल कर लेना तो आंसर क्या बनेगा 2C2 upon 4C2 इसका आंसर क्या बनेगा 2C2 upon 4C2 अब 2C2 यानि में दो से दो लोग सेलेक करनी के तरीके एक 4C2 कैसे स्वाल करता मैंने सिखाया था उपर से दो कदम नीचे से दो कदम पीछे तो उपर से दो कदम पीछे 4 गुणे 3 और नीचे दो कदम पीछे 2 गुणे एक कैंसल कर दो दो बार कैंसल हो गया आंसर कितना आ गया 3, 2, 6 1, 2, 6 तो जो probability होगी कितनी आएगी 1, 2, 6 मज़ा आ गया अच्छा question अगला question यू इतना दिया है तो कहरा है A union B dash जो होगा वो A dash intersection B dash होगा तो सबसे पहले union निकाल लो A union B तो A union B कितना होगा देखो A union B कितना होगा 2, 1 बार, 2 बार तो यहां तो एक ही बार आएगा 2 के बाद 3 है फिर 4 है फिर 5 है फिर 6 है फिर 7 है और फिर कितना है 8 है अब कह रहा है A union B का dash मतलब यहां से लेके यहां वाली party हट गई तो बचा क्या एक बच गया और 9 बच गया लो भाई एक बच गया और क्या बच गया 9 बच गया अब क्यारा शो करो कि यह जो होगा A dash और B dash के एक कोल होगा लो भाई सब A dash और B dash का intersection तो A dash यहने A का ना होना तो A का ना होना 2, 4, 6, 8 नहीं होंगे मतलब क्या होंगे विश्रम संग क्या होंगी 1, 3, 5, 7, 9 यह होगा intersection B dash B dash के 2, 3, 5, 7 2, 3, 5, 7 2, 3, 5, 7 अगर नहीं होगे तो क्या क्या होगा 1 होगा 2 है नहीं 3 है नहीं 4 होगा 5 है नहीं, 6 होगा, 7 है नहीं, 8 होगा, और कौन होगा, 9 होगा, अब देखो भाई सब, इन दोनों में common कौन सा देख रहा है, इन दोनों में common क्या है, इन दोनों में common है, एक, ये दोनों में common है, और कौन common है, 9 common है, तो common कितना आ गया, 1 और 9, हाँ, बराबर हो गया, देख लो ये भी कितना आया था 1-9 ये भी कितना आगया 1-9 बस बात खतम हो गया answer चलो अगला question किसी स्कूल के 400 विद्यारतियों में सरवेच्छर में से 100 याने N.A. नमबर अफ एप्पल कितने हो गया 100 विद्यारति 150 शन्तर का रस N.B. कितना हो गया 150 ठीक ना और दोनो कितने कितने पीते हैंogo गया का रस्पीत है न तो संद्रेगा मतलब टोटल क्या निकाल लो सबसे पहले ए यूनियन भी निकाल लो कैसे निकालोगे एन सब कुछ पीने वाले कितने होंगे सो प्लस एक सो पचास माइनस कितना पचातर कौन सा फॉर्मला गा है एने प्लस एन बी माइनस एन इंटरसेक्शन यह हो गया भाई सब दो सो पचास माइनस कितना पचातर तो दो सो पचास में से पचातर आप माइनस करो यह है पचातर दस में से पांच गया पांच यह कितना पांच बन गया कितना बन गया पंदरा ओके ने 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 यह पहले तो चार बनेगा ना हाँ क्योंकि दस में से पा अब कित्ते लोग कुछ नहीं पीते हैं तो भाई कुछ ना पीने वाले कुछ ना पीने वाले तो मतलब N A union B का बार ना equal to क्या होता है N universal minus N A union B यही तो होता है तो universal total कित्ते लोग है 400 लोग है 400 में से कित्ते माइनस कर तो 175 जो भी answer है लिख देना तो जो भी answer आएगा वो लिख देना था I think 225 आएगा 225 चलो भाई अगला question देखते हैं यह हो गया अगला question है किसी समांतर सर्णी का M वा पद N तथा N वा पद M है तो P वा पद ग्यात करो तो क्या question कर रहा किसी समांतर सर्णी का A M वा पद N है और N वा पद क्या है N है तो इसको क्या करोगे हल करोगे पहले M वा पद ले लेना M ले लेना A plus M minus 1 into D equal to N और A plus N minus 1 into D equal to M दोनों को हल कर लेना इससे क्या जाएगा A और D की value आजाएगी और इसकी value आने के बाद आप P मा पद निकाल लेना A P बराबर कितना होता है A plus P minus 1 into D so simple question आगे बढ़ते हैं P मा पद आजाएगा आपका एक से लेके 2001 तक के विसंग पूर्णांकों का योग ज्याद करो देखो भाई साब एक से लेके 2001 तक के विसंग पूर्णांकों का योग ज्याद करो ठीक है ना तो सबसे पहले एक मजी की बात समझो इसको दो तरीके से कर सकते हो आप या तो मतलब कि आप पहले आप number of पद निकाल लो, विसम पोड़ांक निकाल लो कि total पद कितने हैं, फिर n by 2 a plus l लगा दो, है न, n by 2 a plus l, क्योंकि क्या हैगा common difference, economics app है ना ये तो, समानथर सुर्णी है वो भी कर सकते हो, तो लिए मैं मदद कर देता हूं, एक से लेके 2000 एक तक, कितने पद निकलेंगे, सबसे पहले ये समझो कि, एक से लेके 1000 तक में 100 सम होते हैं और 500 सम होते हैं, समझे ना, 500 सम होते हैं, 500 विसम होते हैं, चलो ये छोड़ एक और तरीका लगाओ देखो मान लो 2001 में विसम पद है तो मान लो की 2001 जो है N वा पद है पहला पद क्या है 1 है A प्लस N माइनस 1 N माइनस 1 इंटू D तो विसम संख्या कहा शुरू होती है एक से फिर तीन तो common difference किते का हो गए तो यहाँ पर क्या रगदो तो आपको पदा चल जाएगा कि यह कौन से number का विसम पद है है ना यह कौन से number का विसम पद है तो 2001 माइनस 1 यह एक को इधर लियाओ तो कितना बच गया 2000 बच गया एक कौल टू N माइनस 1 इंटू 2 तो 2 का डिवाइड कर दो तो कितना हो गया 1000 N माइनस 1 N बराबर कितना आ गया 1001 आ गया मतलब कुल पदों की संख्या कितनी हो गई 1001 अब आपको योग ज्याद करना है तो S 1001 पदों का योग बहुत ही सिंपल है N बाई 2 ब्रैकेट में A प्लस L पहला पद प्लस अंतिम पद तो यहाँ पे रख दो 1001 पहला पद कितना भाई सा 1 है और अंतिम पद कितना है 20001 है ठीक है ना तो क्या हो गया यहाँ पे 1001 और ब्रैकेट में 1001 प्लस 20001 यहनि कितना हो गया 2002 हो गया परिमेई करानविधी से हल कर लो इसको बहुत ही simple question है उपर भी 1 plus x under root और plus under root one plus x का नहीं one minus है bracket में और नीचे भी under root one plus x और plus under root one minus x का गुणा कर दो तो क्या हो जाएगा देखो a plus b a minus b तो a square minus b square तो one plus x minus देखो इसका square one minus x करोगा तो यह minus होनो जाएगा यह plus x हो जाएगा और नीचे क्या बैठा हुआ है नीचे बैठा हुआ है x पहली से बैठा है यह बैठा हुआ है और नीचे under root one plus x plus under root one minus x देखो मजे की बात x x क्या होगा cancel ना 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 one से one cancel हुआ है sorry x x cancel मत कर देना one से one cancel हुआ है x x cancel नहीं हुआ है उपर क्या होगया 2x बन गया नीचे x बन गया और under root के अंदर one plus x plus under root one minus x अब x से x cancel कर दो limit पुट कर दो तो limit कितनी है x tends to zero तो उपर भी two है और नीचे भी कितना है one plus zero बनाएगा plus one minus zero बनाएगा two upon two answer कितना है बनाएगा तो इसका answer भी बनाएगा मैंने class में कहा था कि प्रथम से धांत से sin x का अब कलज लिखा हुआ मिलेगा आपको और लिखा हुआ मिल गया ठीक ना क्या लगता formula एस में limit x tends to zero limit x tends to zero f of x plus h minus f x upon h ये यूज करके आपको प्रथम से धांत का उकलज करना है बाकी मेरे detailed solutions चैप्टर में जाओ तो आपको दिख जाएगा निम लिखे तांकडों में से माधिका के सापेक्ष माध देवे चलन तो पहले माधिका निकालो और माधिका कैसे निकालोगे इसको जमाने के बाद चत्वा डेटा आएगा और फिर छत्वा डेटा की बाद सबको माधिका माऍश करोगे उस डेटा को उस आकड़े को माईनस करोगे सबका वीचलन निकालोगे और वीचलन निकाल के भाग दोगे मतल सन बहुत बड़ी आकडों के सपेक्ष माध्ध विचलन, माध्ध के सपेक्ष विचलन, तो सब लोग तूट पड़े होगे, तो सबसे पहले क्या निकाला होगा आप लोगों ने, आप लोगों निकाला होगा, X-Bar, कैसे निकाले होगे, सिग्मा FI, XI upon सिग्मा FI, ये निकाले होगे, फिर इसक का मौड ले लोगे फिर इसके बाद क्या करोगे यहां पर FIDI की टेबल बनाओगे और फिर 10 of pi plus pi by 12 देख लो ध्यान से 10 of pi plus pi by 12 तो आपको पता है इसको हल कर लिए आपने डिवाइड करके भाग देगे तो 10 pi plus theta कितना होता है 10 pi plus theta 3rd quadrant में 10 का घर है no change यहने 10 pi by 12 और pi by 12 का मतलब कितना होता 15 degree इसको हल करोगे कैसे हल करोगे 10 15 degree sorry 10 15 बन जाएगा तो 10 45 माइनस 30 कैसे हल को है 10 a minus 10 b तो इसका आंसर आएगा root 3 minus 1 upon under root 3 plus 1 इसको हल कर लेना अगला question भाइस आप cos x cos 5 x तो उपर cos c plus d का formula लगाना है cos c plus cos d और नीचे sin c minus sin d और आपके पास answer क्या बचेगा cot x बचेगा क्योंकि उपर से common ले लोगे तो cos x आ जाएगा नीचे से sin x तो बहुत easy question है मैं क्या बताओ इसमें आप लोग बन जाएगा कुछ बताने लेक है नहीं अगला question देखो बाई साब i की power 18 plus 1 upon i की power 25 थोड़ा से जुगार लगाना पड़ेगा इसमें देखो i की power 18 म और i की power 25 तो i की power 25 कितना होगा देखो i की power 24 और i की power 1 तो 24 क्या होता 4 की power 6 तो 1 की power 6 कितना हो गया 6 वे 1 ही हो गया मतलब कुल मिलाके i बन गया तो 1 upon i बन गया बहुत शानदर अब एक ध्यान से देखो आप यह i square है यह 1 upon i है तो 1 upon i को क्या कर दो आप rationalize कर दो परिमेह तो है यह प्लस उपर कितना आगया i और नीचे कितना आगया माइनस का 1 तो कितना बने गया अपने पास में यह हो गया i square और यह हो गया माइनस का i तो 1 upon i कितना बने गया माइनस का i की whole power कितनी है 3 है 3 है इसकी ओके यहाँ पे whole power इसकी कितनी है 3 है ओके तो इसको आप क्या करोगे इसको आप square कर लो इसको a-b का whole cube लगा लो और इसको solve कर लो और कुछ है नहीं इसमें simple एकदम ठीक है यह कैसे कर रहा एक बर फिर से देख लो i की power 16 यह जो है 18 को मैंने solve कर लिया पहले तो i की power 18 मैंने solve क लिया हो गया i square बाकी one upon i की power 25 क्या बन गया one upon i बन गया इसको rationalize कर दिया i का उपर multiply i का नीचे तो यह हो गया minus i okay तो i square minus i का whole cube अब यहां पर क्या लग जाएगा आपका यहां लग जाएगा a minus b का whole cube का formula जो क्यों होता है a cube minus b cube minus 3a square b plus 3a b square तो यह formula आप लगा लिजा अगला question देखिए अगला question कह रहा है इस समीकरण को whole करो तो क्या करो इसको best थरीका क्या है इसके लिए आप क्या करो root 2 का पूरे में multiply करो तो lcm ले लो तो यह बन जाएगा root 2 x square plus x plus 1 equal to 0 अब इसके बाद आप 3 धरा 4 सूतर लगा दो x equal to minus b plus minus under root b square minus 4ac upon 2a वाला इसमें आप सूतर लगा दो hello हो जाएगा है ना ठीक है अगला question देखिए अनुकरम 6 plus 66 plus 666 plus इतने का योग फल ग्यात करो बहुत ही जाना वाना question है यह कैसे solve करेंगे इसको यहां से आप क्या करो 6 common ले लो तो सबसे पहले जोड के पदों में लिख लो इसको योग के पदों में लिख लो फिर यह solve होगा तो ऐसे लिख लो आप मतलब यहां पर क्या लगा लो प्लस लगा लो एक तरीके से यह प्लस लगा लिए यहां भी प्लस यहां भी प्लस ठीक ना अब आपने क्या कि यह six common ल नीचे तो six बते nine और यहाँ पर क्या आगया nine plus 99 plus 999 plus 9999 इस तरीके से आता गया चलता जाएगा बस इसको आप इसके बाद क्या करो six by nine इसको क्या लेख सकतो 10 minus one फिर 10 की power two minus one फिर 10 की power three minus one फिर 10 की power four minus one plus तडडडडडडड़ एस चलने दो और लाश्ट में क्या है का 10 की पावर N-1 क्योंकि N पदों का यह हो गए न तो N-1 तो हो गया अब क्या करो कलेक्ट कर लो तो 6 बटे 9 लिखने की जगे खतम 6 बटे 9 सबसे पहले देखो 10 10 स्क्वेर 10 की पावर 3 तो इनको साथ मिल लो N पदों की GP तो बस N पदों की GP का योग कर दो और लिख दो तो किता बन जाएगा मैं ही कर दो 7 बटे 9 फर्मला के था A R to the power N 10 की पावर N-1 upon N-1 यानि की 10-1 ये ब्रेकेट लगाओ और माइनस का किता कर दो N कर दो माइनस का ब्रेकेट में अंदर ही अंदर क्या कर दो माइनस का N कर दो बस होगी इतना छोड़ के आजाओ आपको full marks मिल जाएगा चली अगला कोशन दिखिए अगला कोशन में आपको करना क्या है ये जो A की पावर N प्लस B की पावर N है ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है अर्थमेटिक मीन को समानतर माध्यक को रिप्रेजेंट कर रहा है तो अगले question में आपको करना क्या है कि a की power n प्लस b की power n upon a to the power n minus 1 प्लस b to the power n minus 1 equal to करना आपको a plus b by 2 और इसको हल करोगे तो आपके पास n की value 1 आईगी कित्या हैगी n की value 1 चले question number 23 करते है ओके तो चले देखी next question question number 23 क्या कह रहा है कि x का वहमान ग्याद कीजिए जिसके लिए बिंदू जो है sun रेक हैं तो क्या करो इसमें आपको त्रिभुज बना लो best method है कि आप इसका त्रिभुज बना लीजे तो यहाँ पर क्या लीजे x minus 1 फिर यहाँ पर लीजे 2,1 और फिर यहाँ पर लीजे 4,5 ठीक है अब इसके बाद के अगर इसका चेत्रफल आप 0 कर दो तो 1 upon 2 क्या होता इसका formula यह x रख लो पहले bracket फिर यहाँ पर क्या रख लो 2 रख लो bracket फिर इसके बाद में 4 रख लो फिर bracket equal to कितना 0 अब यहाँ पर y1 minus y2 मतलब minus 1 minus 1 फिर यहाँ पर y2 minus y3 मतलब 1 और minus का 5 और y3 minus y1 मतलब 5 plus 1 इसको आप 0 कर दीजे और 0 करने पर जो x की value आईगी वही आपका answer होगा So simple question अगला question देखते हैं अगला question है रेखाओं इतने और इतने के बीच में 2 रेखाओं आपको दी गई हैं इनका कौन आपको निकालना है तो क्या करना आपको सबसे पहले पहले पहली रेखा की प्रवणता आप निकाल लो तो y equal to under root 3x plus 5 मतलब पहली प्रवणता m1 equal to कितनी आगे under root 3 और दूसरी रेखा की प्रवणता थोड़ा सा निकालता हूँ तो root 3y equal to x minus 6 कर लो तो y equal to x upon root 3 और minus 6 upon root 3 तो जो m2 आ रही है न वो अपनी कितने आ रही है 1 upon root 3 यह आ गया अब आपको इसका formula मैं बता देता हूँ उससे आप प्रवणता निकालेजे 10 theta is equal to mod लगा के m2 minus m1 upon 1 plus m1 m2 ठीक न m2 minus m1 upon 1 plus m1 m2 तो जो है आप इसको use करिए आपका answer आ जाएगा मैं use करता हूँ देखो कैसे करता हूँ m2 यहने 1 upon root 3 minus m1 root 3 upon 1 plus 1 upon root 3 into root 3 ठीक तो यह कितना हो गया 1 minus 3 और इदर कितना हो गया और root 3 और bracket में इस cancel हो गया 2 हो गया ठीक तो कितना हो गया उपर उपर हो गया minus 2 और नीचे कितना हो गया root 3 और साथ में 2 बैठा है 2 से 2 cancel हो गया मतलब 1 by root 3 आएगा 1 by root 3 क्योंकि mod लेलोगे तो minus gap हो जाएगा so 10 theta is equal to 1 by root 3 मतलब theta जो acute angle बनेगा कितना बनेगा 30 degree बनेगा मतलब 2 रेखाएं जो होंगी वो एक दूसरे को कितने पर काट रही होंगी 30 degree पर तो इसका answer के तोगा 30 degree तो मेरे प्यारे बच्चों ये रहा आज का solution है ना आप लोग ने solution देखते हो और अच्छा लगता है तो जरूर अपने दोस्तों को forward क्या करो बताया करो तो मुझी भी अच्छा लगेगा तो जुड़े रहो मेरे साथ solution को देखते रहो कोई भी problem आ रही है तो जरूर comment box में मेरे को बताओ कि sir ये ये मेरे को problem आ रही है तो मैं उसको भी आपको solve कर करके दूँगा thank you so much for being with location sir unlimited study zone have a nice day bye bye